हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि अभी आम का सीज़न चल रहा है तो मैं आप सबके लिए एक स्पेशल झटपट सा सिंपल सा बनने वाला Mango kheer की रेसिपी लाई हूँ, जिसे आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। जिसके लिए मैंने गैस पे यहाँ पर एक पतीला चढ़ा दिया और इसमें मैं हाफ़ लीटर दूध डाल रही हूँ। अब दूध को थोड़ा सा एक उबाल आने तक हम इसे पकाएंगे। जैसे ही देखिए हमारे दूध में उबाल आ चुका है, इसमें अब मैं टू टेबल स्पून चावल डाल दे रही हूँ, जो मैंने पहले ही इसे अच्छी तरीक़ा से धो के साफ़ करके आधे घंटे के लिए फूलने के लिए रख दिया था। आप चाहे तो बिना इस तरह से फुलाए भी बना सकते हैं, इसे हल्का सा दरदरा सा ग्राइंड कर सकते हैं। इस चावल को हम पकने तक कंटिन्यूसली इसी तरह चलाते हुए पकाएंगे, जब तक कि ये चावल हमारा बिल्कुल अच्छी तरीक़ा से पक ना जाए। इसे हम फ्रेंड्स लगातार चलाते रहना होगा, नहीं तो ये आपका खीर नीचे से जल जाएगा। हमें दूध को चलाते हुए करीब करीब पाँच से सात मिनट हो चुका है। देखिए पहले से थोड़ा चावल हमारा काफ़ी हद तक पक चुका है। अभी इसे और भी हमें चलाते रहना है, क्योंकि अभी ये खीर अभी हमारा पका नहीं है। सेम इसी तरह से कंटिन्यूसली आपको चलाते हुए रहना है और पकाना है। बीच बीच में आप चाहे तो हल्का ढक भी सकते हैं, नहीं तो इसी तरह आप ध्यान में रखते हुए चलाते रहिएगा फ्रेंड्स। चावल हमारा लगभग 99% पक चुका है। देखिए हमारा दूध भी काफ़ी गाढ़ा हो चुका है यहाँ पर। अब मैं थोड़ा सा इसमें शुगर ऐड कर रही हूँ। लगभग मैं यहाँ पर फोर टेबल स्पून चीनी डाल रही हूँ। आप चाहे तो ज़्यादा भी दे सकते हैं, पर हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाले हैं। इतना काफ़ी होता है फ्रेंड्स, क्योंकि हमें मैंगो भी ऐड करना है जिसका अपना खुद का मिठास होता है। अब मैं इसमें हाफ टी स्पून छोटी इलायची का पाउडर डाल रही हूँ। इससे खीर में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अब मैंगो और इलायची का कॉम्बिनेशन भी बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड्स। अब इसे हम इसी तरह चलाते हुए थोड़ी देर और पका लेंगे, ताकि चीनी हमारा अच्छे से घुल जाए और हमारा थोड़ा सा खीर और गाढ़ा हो जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा खीर अच्छी तरीक़े से गाढ़ा हो चुका है। ये हमारा रेडी हो चुका है। हमें इतनी ऐसी ही कंसिस्टेंसी चाहिए, क्योंकि इससे ज़्यादा गाढ़ा करेंगे तो फिर बहुत ही ज़्यादा हो जाएगा। ये ठंडा होने पर ये खुद ही थोड़ा सा और गाढ़ा होगा। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ करके रख दे रहे हैं इसे। फ्रेंड्स, खीर की कंसिस्टेंसी अभी हमारी ऐसी है। इसे अब हम थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रखेंगे। हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर ले रहे हैं। अब मैं इसी तरह थोड़ी देर रूम टेम्परेचर में इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे।
जब तक खीर हमारा ठंडा हो रहा है तब तक हम आगे का प्रिपरेशन कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर दो आम लिए हैं, इस तरह से, बहुत ज़्यादा ना बड़ा है ना बहुत ज़्यादा छोटा। आम फ्रेंड वैसे चूज़ कीजिएगा जिसमें गुद्दा ज़्यादा हो। अब इसे हम इस तरह से इसका छिलका को उतार लेंगे और इसे छोटे-छोटे इस तरह से रफली चॉप करके हम एक ग्राइंडर जार में ट्रांसफ़र कर ले रहे हैं और हम इसका एक प्यूरी बना लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमारा प्यूरी बन के रेडी हो गया है। इसे हम एक बाउल में ट्रांसफ़र करते हैं। फ्रेंड्स, थोड़े से आम इस तरह से मैं छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर ली हूँ टॉपिंग करने के लिए। खीर हमारा 80% के जैसे ठंडा हो चुका है। अब मैं इसमें मैंगो प्यूरी को ऐड कर दे रही हूँ। देखिए, ये प्यूरी को, सारे प्यूरी को हमें अच्छे से खीर में मिक्स कर लेना है। बहुत ही अच्छे तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। फ्रेंड, इसी हमने खीर को ठंडा इसलिए किया कि ताकि हम मैंगो प्यूरी जब मिलाएं तो हमारा दूध फटे नहीं, नहीं तो अगर वही हाई टेम्परेचर में हम अगर प्यूरी को डाल देते तो बिल्कुल हमारा खीर फट जाता है, फटा फटा सा खीर हो जाता है, टेस्ट बहुत ही बेकार आ जाता है। देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल ही अच्छी तरीक़े से मिक्स हो गया है। अब हम इसे इसी तरह से चिल करने के लिए फ्रिज में कम से कम आधे घंटे के लिए रख देंगे। इससे खीर का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। देखिए फ्रेंड्स, आधा घंटा बाद हम खीर को बाहर निकाले हैं। देखिए खीर काफ़ी हद तक ठंडा हो चुका है, बिल्कुल ठंडा ठंडा कूल कूल हो गया है। गर्मियों में ऐसे ठंडा खीर खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। इसे अब हम सर्व करेंगे। पहले मैं थोड़े से बाउल में यहाँ पर इस तरह से मैं छोटे-छोटे बाउल ली हूँ। इसमें मैं छोटे-छोटे मैंगो के पहले पीसेस रख देते हैं इस तरह से। इसके बाद हम इसके ऊपर खीर डालेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से आपको बहुत ही टेस्टी लगेगा फ्रेंड्स, क्योंकि जब खीर के साथ मैंगो के चंक्स आएंगे ना तो इसका अपना ही फ्लेवर, अपना ही टेस्ट आता है। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने खीर को सर्व कर दिया। अब इसके ऊपर मैं थोड़े से ड्राई फ्रूट डाल देती हूँ, जो कि बहुत ही अच्छे लगेंगे। मैंने यहाँ पर आलमंड और काजू के छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया था, इसे डाल दे रही हूँ सारे बाउल्स में। अब इसके ऊपर फिर से मैं मैंगो से टॉपिंग करूँगी। इसके ऊपर मैं थोड़ा से केसर से इसको सर्व कर रही हूँ, केसर के लच्छे डाल रही हूँ। बहुत ही अच्छे लगते हैं देखने में, इसका अपना ही फ्लेवर होता है। अगर आपके पास ना हो तो आप अवॉइड भी कर सकते हैं। देखिए ये हमारा फाइनली पूरा अच्छी तरीके से सर्व हो गया है, बिल्कुल हमारा खीर बनके खाने के लिए रेडी हो गया है फ्रेंड्स। आप भी इस तरह से एक बार ज़रूर से बना के देखिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही मज़े के बनते हैं ये खीर। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर से कीजिएगा और हमें Facebook और INSTAGRAM में भी ज़रूर से फॉलो कीजिएगा। मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।